Guys, welcome back to my channel. इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। मेरे पास हैं दो iPhone 11, एक है iOS 16.6 के ऊपर, एक है iOS 17 के ऊपर। दोनों अपडेट्स को मैं कंपेयर करने वाला हूँ, कौन सा फास्ट रहेगा, कौन सा स्लो है। और मैंने जो है इसकी CPU और GPU score भी टेस्ट किए हैं, तो मैं आपको दोनों ही फ़ोन्स के CPU और GPU score बताऊँगा कि क्या निकल के आए हैं। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोनों ही फ़ोन्स जो हैं 64 GB वाले वेरिएंट्स हैं। सबसे पहले सेटिंग्स में चलते ही आपको मैं दिखाता हूँ कि ये जो फ़ोन है वो iOS 16.6 के ऊपर रन कर रहा है और राइट वाला जो फ़ोन है वो iOS 17 के ऊपर रन कर रहा है। यहाँ पर have a look, आप चेकआउट कर सकते हो कि दोनों फ़ोन्स जो हैं अलग अलग सॉफ्टवेयर वर्जन के ऊपर रन कर रहे हैं। सो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा फ़ोन फास्ट है, कौन सा स्लो है। सो मैंने भी अभी तक कंपैरिजन नहीं किया है कौन सा गीकबेंच स्कोर्स का, सो आपके सामने ही ओपन करूँगा। सो जैसे मैंने आप देख सकते हो ऐप ओपनिंग स्पीड में iOS 17 थोड़ा सा स्लो अभी देखने को मिल गया है। अभी हिस्ट्री चेक करेंगे CPU की। सो मैंने आज सुबह ही टेस्ट किया था 737 के ऊपर और अभी 855 हो रहे हैं। और अभी आप स्कोर्स चेक कर सकते हो। सिंगल कोर की जो स्कोर आई है वो 1768 iOS 17 में आई है और यहाँ iOS 16 में 1242 आई है। मल्टी कोर की 2169। दोस्तों लिटरली काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आया है iOS 17 के साथ परफॉर्मेंस में। GPU score checkout करते हैं। सो यहाँ पर GPU वाले सेक्शन में चलते हैं तो हिस्ट्री निकल के आई है ये वाली, और यहाँ पर स्कोर्स में आप देख सकते हो I believe कि 3 गुना ज़्यादा स्कोर में फ़र्क आया है। सो iPhone 11 जो है वो और ज़्यादा फास्ट हुआ है इस अपडेट के बाद में। सो अगर आपको अपने GPU और CPU या अपने फ़ोन से परफॉर्मेंस फास्ट लेनी है तो दोस्तों यहाँ पर साफ साफ क्लियर है कि नया अपडेट आपके लिए एक पॉजिटिव अपडेट है। ओवरऑल iPhone 11 ने काफ़ी इम्प्रूवमेंट दिखाई है इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में। जैसे कि बैटरी बैकअप जो है अब स्टैंड बाय में इतना ज़्यादा ड्रॉप नहीं करता। Stand by in the sense कि नॉर्मल फ़ोन पड़ा रहे ना ओवरनाइट तो बैटरी इतनी ज़्यादा लूज़ नहीं करती। पहले बैटरी ड्रॉप हो जाती थी iOS 16 में, लेकिन अब मेरे केस में तो फिक्स है जो मैंने चेक किया है। नेटवर्क्स में कोई इशू नहीं आया। थोड़ी बहुत स्पीड टेस्ट करते हैं, एक बूटिंग टेस्ट करेंगे, फुल Review और ऐप ओपनिंग स्पीड करेंगे अलग वीडियो में। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको iOS 16 का Review प्रोवाइड करने वाला हूँ। जस्ट मैंने आपको स्कोर्स कंपेयर करवाए हैं। अच्छा, सबसे पहले मैंने अपनी पर्सनल सिम कार्ड इसमें इंस्टॉल की थी और जो स्कोर्स हैं, सॉरी जो रिव्यूज़ हैं वो ठीक है, जेन्युइन है। कभी कभी कॉल फील्ड का मुझे प्रॉब्लम आता है, लेकिन चलो एनीवे मैं उसके साथ कंटिन्यू कर सकता हूँ। मैं आपको प्रॉब्लम्स दिखाता हूँ जो मैंने फेस की हैं। ओके, सो सबसे पहले कॉल फील्ड में अगर मैं दिखाऊँ आपको तो यहाँ पर I believe call failed वाला कहाँ गया, डिलीट हो गया होगा। चलो एनीवे कॉल फेलियर की इशू भी मुझे को देखने को मिला है। अच्छा, बग्स देखो, जब मैं किसी कॉल के अंदर हूँ, कॉलिंग स्क्रीन में अगर किसी की कॉल वेटिंग में आ गई तो उसका नाम शो नहीं होना कभी कभी। ये इशू बड़ा तगड़ा है, मेरे को ये बिल्कुल पसंद नहीं आया ये वाला इशू, ठीक है। सेकेंडली, जब कॉल आ रही है और उसी के साथ फिर से कॉल वेटिंग में कोई कॉल आ गई तो यहाँ पर आप देखो नाम एक के ऊपर ही एक नाम चढ़ा हुआ है और वो नाम एक ही है, एक ही कॉन्टैक्ट है, और फिर आपको पुराने वाले नाम और ये जो नया फ़ॉन्ट है ये दिखाई दे रहा है। ये बग है, फिर से मैंने नोटिस किया था, ये 733 का है और ये 231 का बग है। ओके, मैंने जो जो मैं बग्स नोटिस कर रहा हूँ मैं स्क्रीनशॉट ले जा रहा हूँ। और यहाँ पर स्टैंड बाय मोड में अगर मान लो मैंने फ़ोन रखा है और फ़ोन लॉक कंडीशन में है और जैसे मैं फ़ोन को उठाता हूँ तो फ़ोन अगर लॉक स्क्रीन में आएगा तो उसकी जो फेस आईडी का जो लॉक बना रहता है ना यहाँ पर, वो राइट साइड में आ जाता है। ये बग है इसमें। और कभी कभी तो फ़ोन लैग भी करता है स्टैंड बाय मोड से उठाने पर। सो मेरे को ये नोटिस हुआ है और अभी कुछ ज़्यादा स्पेशली फील नहीं हुआ लैग वगैरह, हैंग वगैरह। फ़ोन थोड़ा सा फास्ट फील हो रहा है। बैटरी हेल्थ में कोई ग्रोथी नहीं आई है मेरे केस में, 88 की 88 है। iPhone 11 जो है हीट कम कर रहा है। ये जो iOS 16.6 वाला फ़ोन है ना, ये ज़्यादा हीट कर रहा है iOS 17 के मुकाबले। स्कोर्स जब मैं चेक कर रहा था तो ये ही ज़्यादा हीट हुआ है ये वाला फ़ोन। और दोस्तों यहाँ पर साफ साफ मेंशन है कि iOS 17 iPhone 11 को एक बेटर डिवाइस बना रहा है नए फीचर्स के साथ में, और जो एयरड्रॉप के खास नए फीचर्स आए हैं, लाइव वॉलपेपर आया है, अनलिमिटेड कॉलिंग हिस्ट्री का नया फीचर आया है। इसी तरीके के जो नए नए फीचर्स हैं वो आईफोन को और बेटर फ़ोन बना रहे हैं। आपका क्या मानना है? और अगर आप मेरे से पूछो लास्ट में कंक्लूजन की अपडेट को इंस्टॉल करूं या ना करूं, तो दोस्तों आप आंखें बंद करके अपडेट को इंस्टॉल कर लो। इसका रीज़न ये है, iPhone 11 के लिए बोल रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ, इसका रीज़न ये है, सबसे पहले तो आपका फ़ोन फास्ट हो रहा है, बैटरी परफॉर्मेंस ज़्यादा इंप्रूव हो गई, बैटरी जो है हेल्थ जो है इतनी ज़्यादा ड्रॉप नहीं करेगी iOS 17 में। ओवरऑल आपको टन्स ऑफ फीचर्स देखने को मिलेंगे और iPhone 11 कम हीट कर रहा है और नेटवर्क का कोई इशू नहीं आया कुछ खास ज़्यादा। जस्ट ये छोटे छोटे बग्स हैं, इनके साथ आप कंटिन्यू कर सकते हो, एज सच कोई इशू नहीं है। सो आप iPhone 11 को आंखें बंद करके अपडेट करो। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए तो मुझे प्लीज़ कंटेंट सजेस्ट करो कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। This was the video. I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching guys, thank you so much.